आपका हर्दिक स्वागत है आदर्शकेट लेटेश्ट अपडेट के अंतर गत आज हम आपके सामने आदर्शकेट कोपरटी सोसाइटी की एक रिट के संदर्ब में स्पेशल अपडेट देने के लिए प्रेजेंट हुए है आपको बता दे कि आदर्शकेट कोपरटी सोसाइटी के संदर्ब में मात्र तीस निवेशकों की और से एक रिट याची का मानिनी राजस्तान उच्चे नेले में प्रस्तुत की गई थी दिनांग 25 फरवरी 2020 को 25 फरवरी 2020 को इस रिट याची का के प्रस्तुत करने के बाद लंबे समय से कोरोना काल के प्रभाव के रहते प्रापर सुनवाई नहीं हो पाई और आज तारिक को उसकी सुनवाई थी इस रिट के बारे में लेटेस्ट अपडेट दे रहे हैं आपको कि आज दिनांग 18.11.2020 को इसकी हेरिंग थी कोर्ट में 30 नंबर पर और 30 नंबर पर हेरिंग होने के कारण इस रिट याची का के अंतरगत क्या लेटेस्ट अपडेट आप सुनिए लेकिन उससे पहले मैं था जिनके नाम आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं वह सभी निवेशक जो इस रिट में शामिल है वो अपने नाम यहाँ पर देख सकते हैं आपको बता दे कि इस रिट याची का के अंतरगत जो रेस्पोडेंट है दा यूनियन ओफ इंडिया सेंटर रिजिटार भारत सरक होद है और इनके पक्षकार बनाते हुए यह जो रिट याची का प्रस्तुत की गई थी आज 18.11.2020 को माननी राजिस्थान उच्च नियाले ने केंदर सरकार, जरिये सेंटर रिष्टार, SFIU, SOG और जो भी कंसर्ण डिपार्टमेंट है सभी को नोटिस जारी कर दिये साथियों यह एक बड़ी खबर है, रिट याची का के अंतरगत मैं आपको बता दूँ कि रिट याची का जो भी है वो आदश केट को आपरेटिव सोसाइटी की उपस्तिती की महताज नहीं है कोई डिपार्टमेंट आता है, नहीं आता है, अपना रिप्लाई प्रजेंट करता है, नहीं करता है, उससे कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि कोड को मिलाकर पिडित निवेशकों के अधिकारों का शंडरक्षन करना है कॉल मिलाकर पिडित निवेशकों के लिए अब वो समय आ गया है जब उनके रिटियाचीगाओ की प्रपर सुनवाई होगी और उनके साथ न्याय होगा संपूर्ण हिंदुस्तान की निवेशकों को ये मैं कहना चाहूंगा मेरी बात को ध्यान से सुने कि आपने हजारो कॉल्ड रिकोर्डिंग सुन ली हजारो ग्यापन दे दिये कहीं मिनिस्टरों से बात कर ली लेकिन हर जगह से आपको केवल और केवल एक ही शब्द सुनने को मिल रहा है और वो शब्द क्या है कि सारे मामले न्याले में लंबी थे अब न्याले के आदेश्चे ही कुछ हो सकता है इसलिए मैं प्रतेग निवेशक से ही कहना चाहता हूँ चाहे आप कश्मीर से हो या कण्या कुमारी से हो अपने अधिकारों का शंरक्षन करें किसे अच्छे हाई कोट एडवोकेट से मिले और अपनी रिटियाची का मानिन न्यालें प्रस्तुत करें अन्यता आपकी गाड़ी मेहनत का पैसा आपका जीवन भर की पूंजी आपके डूप जाएगी और कोई राशी आपको नहीं मिल इस मामले में कहना चाहता हूँ अपने अधिकारों का शंडरक्षन करें और high court के अंदर यदि आपने अब तक अपनी रिटियाची काई प्रस्तुत नहीं किए तो concern high court में अपनी रिटियाची काई प्रस्तुत करें ताकि समय रहतें कम से कम आपके पक्ष में एक आदेश आ पार है इसे लिए आपके सामने केवल और एक केवल एक ही विकल बचा है कि अपने अधिकारों का शनरक्षन करते हुए हाई कोट में रिट्याची का प्रस्तुत करें यह जो रिट्याची का जिसका अपडेट में ने आपको दिया है यह 30 निवेशकों की मनोर लाल जोशी बना जाना प्रस्तालम बारत सरकार है इसके अलवा भी आदर्श केवल कोटी सोसाइट्टी के संदर्ब में लक्षमी नारेंड पातिदार बनाव भारत संग जिसमें 2588 निवेशक शामिल है ललित कुमार व्यास बना भारत सरकार जिसमें की 1578 निवेशक शामिल है चंपाल्याल जिसमें 840 निवेशक और इसके बाद अंबालाल नागदा बनाम भारस संग जिसमें कि 290 निवेशक शामिल है उनकी रीट याच्छी का ओक संबंदी जो भी अपडेट आएंगे उनकी डेट पर आपको इसी रूप से पहुचाए जाते रहेंगे आप वाट्सप करें या किसी भी तरफ से अपडेट पूछे लेकिन अपडेट आपको तभी दिया जा सकेगा जब कोड से कोई अच्छी ख़बर हमको विले तो आज की अच्छी और लेटेश्ट अपडेट यह है कि आदर्श करेट को आपरटी सोसाइटी के मामले में मनोर लाल जोशी बनाम भारस संग सिविल इट पेटिशन नंबर 3056 अबलिक 2020 में आज मानिन राचस्तान उच्छने आले ने केंदर सरकार, SFIU, SOG, आदर्श और कंसर्ट डिपार्टमेंट को आज नोटिस जारी करके जवाब तलब किया है कि वो अपना जवाब प्रस्तुत करें और बहुत जल्दी आपके अ धन्यवाद, जय हिन, जय भारत, जय राजस्तान अगले अपडेट को पाने के लिए चैनल तुरत सब्सक्राइब करें